नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कहानी बोलती गुफा की। एक भूखा शेर शिकार की खोज में जंगल में घूम रहा था। घूमते घूमते वो थक गया, उसकी भूख भी बढ़ गई। अकस्मात उसे एक गुफा नजर आई। शेर ने सोचा कि इस गुफा में ज़रूर कोई जानवर रहता होगा। अच्छा हो मैं उस झाड़ी में ही छिप जाऊं, ज्यों ही वह निकलेगा मैं उसे धर दबोचूंगा। शेर ने काफ़ी देर तक गुफा के बाहर इंतज़ार किया, मगर कोई भी जानवर वहां से बाहर नहीं आया। तब शेर ने सोचा कि लगता है वह जानवर इस वक्त गुफा में ना होकर कहीं बाहर गया है, इसलिए उसे गुफा के अंदर जाकर उसका इंतज़ार करना चाहिए। जैसे ही वह गुफा के अंदर आएगा वह उसे खा जाएगा। ऐसा सोचकर शेर गुफा के अंदर जाकर छिप गया। उस गुफा में एक गीदड़ रहता था। थोड़ी देर बाद वह वापस आया तो उसे गुफा के बाहर किसी के पैरों के निशान दिखाई दिए। उसे यह गुफा के बाहर किसी के पैरों उसे यह निशान किसी बड़े एवं खतरनाक जानवर के प्रतीत हुए। उसे किसी खतरे का एहसास हुआ। गीदड़ बहुत चालाक और सयाना था। उसने सोचा कि गुफा में जाने से पहले देखें मामला क्या है। उसने जोर से गुफा को आवाज़ लगाई, गुफा, ओ गुफा। लेकिन जवाब कौन देता। गीदड़ ने फिर आवाज़ लगाई, अरे मेरी गुफा, तू जवाब क्यों नहीं देती? आज तुझे क्या हो गया? हमेशा मेरे लौटने पर तू मेरा स्वागत करती है, आज क्या हो गया? अगर तूने जवाब नहीं दिया तो मैं किसी दूसरी गुफा में चला जाऊंगा। गीदड़ की बात सुनकर शेर ने सोचा कि यह गुफा तो बोलकर गीदड़ का स्वागत करती है, आज मेरे यहाँ होने की वजह से शायद डर गई है। अगर गीदड़ का स्वागत नहीं किया तो वह चला जाएगा। ऐसा विचार कर शेर अपनी भारी आवाज़ में जोर से बोला, आओ आओ मेरे दोस्त, तुम्हारा स्वागत है। शेर की आवाज़ सुनकर गीदड़ वहाँ से भाग गया और उसकी सूझबूझ ने काम दिखाया। तो बच्चों, हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है? हमें यही सीख मिलती है कि हमेशा अपनी बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए और सही समय पे सही डिसीज़न लेना चाहिए। ओके दोस्तों, ओके बच्चों।